हेलो फ्रेंड्स, Vaidik Panchgavya YouTube channel में मैं अर्चना आप सभी का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज का वीडियो मैं राष्ट्रबंधु स्वर्गीय श्री rajiv dixit जी की रिसर्च पर आधारित वीडियो पर बना रही हूँ, जिसमें उन्होंने रिफाइंड तेल का सच सामने लाया है और साथ ही साथ भारत सरकार के तेल कंपनियों के फेवर में लिए गए धोरणों का भी पर्दाफाश किया है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, मानव के शरीर में जितने भी रोग हैं वो वात, पित्त या कफ के असंतुलन की वजह से ही होते हैं। चाहे कोई भी रोग क्यों ना हो, उसकी जड़ कहीं ना कहीं इन दोषों का असंतुलित होना ही होती है। और हमारे शरीर में जितने भी रोग हैं उनमें सबसे ज़्यादा रोग मानव को वात दोष की वजह से ही होते हैं। राजीव जी ने बताया वाग्भट्ट ऋषि के सूत्र के अनुसार करीब 80 रोग वात की वजह से ही होते हैं। घुटने का दर्द, कमर दर्द जैसे प्रॉब्लम्स तो वात से होते ही हैं, पर वात की वजह से होने वाले सबसे खतरनाक रोग है heart attack, heart blockage, brain damage, paralysis. तो दोस्तों, वाग्भट्ट जी ने अपने अष्टांग हृदयम में कहा है, वात को संतुलन में रखने के लिए तेल और घी भरपूर मात्रा में खाएं। मतलब पुराने ज़माने में अपने हार्ट को हेल्दी रखने के लिए और वात को संतुलित रखने के लिए ज़्यादा तेल और ज़्यादा घी खाया जाता था। पर आजकल हार्ट में ज़रा सा पेन होने पर ही डॉक्टर्स कहते हैं कि तेल और घी छोड़ दीजिए। पर दोस्तों, डॉक्टर्स की कही हुई ये बात ना तो पूरी तरह सही है ना तो पूरी तरह गलत। कैसे, ये जानने के लिए ये वीडियो पूरी देखिए। तो हमारी बॉडी में दो प्रकार के कोलेस्ट्रॉल होते हैं, एचडीएल और एलडीएल, जिसे सिंपल भाषा में गुड कोलेस्ट्रॉल और bad cholesterol भी कहा जाता है। तो दोस्तों, वात के सारे ही रोगों में एचडीएल बड़ा ही लाभदायक होता है। एचडीएल यानी कि हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन, जिसे गुड कोलेस्ट्रॉल भी कहा जाता है, इसे हमारा लीवर ही बनाता है जब हम अच्छी क्वालिटी का यानी कि अनरिफाइंड कच्ची घानी का शुद्ध तेल सेवन करते हैं। दोस्तों, बहुत से लोगों को लगता है कि कच्ची घानी का अनरिफाइंड तेल बहुत चिपचिपा होता है और उसकी बहुत तेज़ स्मेल भी आती है, पर असल में ये चिपचिपापन और ये गंध ही उसमें प्रेजेंट प्रोटीन होते हैं जो हमारे हार्ट को स्ट्रेंथ देते हैं और हमारे जॉइंट्स में लुब्रिकेंट्स बढ़ाते हैं, वात को संतुलित करते हैं। और इस तेल को जब रिफाइन किया जाता है तो उसमें तो उस प्रोसेस में उसमें छः से सात केमिकल्स इस्तेमाल किए जाते हैं। फिर उसे हाई टेम्परेचर पे बॉईल किया जाता है, ब्लीच किया जाता है, जिसकी वजह से वो पूरी तरह से ट्रांसपेरेंट हो जाए और उसकी गंध भी निकल जाए। पर दोस्तों, इस तरह रिफाइन किया हुआ तेल केवल एक लिक्विड होता है जो हम खाना बनाने के लिए इस्तेमाल तो कर सकते हैं, पर उससे हमारे शरीर को कुछ भी न्यूट्रिशन, कुछ भी प्रोटीन्स नहीं मिलते हैं। इनफैक्ट रिफाइनिंग के प्रोसेस में इस्तेमाल होने वाले सारे केमिकल्स हमारे पेट में जाते हैं, जिसकी वजह से बॉडी में एलडीएल यानी कि bad cholesterol बढ़ता है, जो आगे जाके मोटापा, cancer, heart attack, heart blockage, paralysis का कारण बनता है। और डबल और ट्रिपल रिफाइंड तेल की तो बस बात ही मत करिए, क्योंकि वो तो जहर बराबर ही होता है, क्योंकि उसमें डबल और ट्रिपल रिफाइनिंग की प्रोसेस में करीबन चौदह से पंद्रह केमिकल्स इस्तेमाल होते हैं, जो वैसे के वैसे ही हमारे शरीर में जाते हैं।
दोस्तों, तेल को जितनी बार और जितना ज़्यादा रिफाइन किया जाता है उतना ही उसका चिपचिपापन खत्म होता जाता है और उसी वजह से हमारे जॉइंट्स में लुब्रिकेंट नहीं बन पाता है और तीस, 30 से 40 की उम्र से ही घुटनों का दर्द, कमर दर्द, आर्थराइटिस जैसी समस्याएं हमें फेस करनी पड़ती हैं। दोस्तों, आप ही सोचिए, एक किलोग्राम मूंगफली मार्केट में नब्बे रुपये प्रति केजी मिलती है और रिफाइन मूंग, रिफाइन मूंगफली का तेल भी नब्बे रुपये लीटर आता है। तो वो कैसे पॉसिबल है? क्योंकि एक किलो मूंगफली से तो एक लीटर तेल निकल ही नहीं पाता है। एक लीटर तेल निकालने के लिए कम से कम दो से ढाई किलो मूंगफली की ज़रूरत होती है। तो रिफाइंड तेल इतना सस्ता कैसे? तो दोस्तों, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इसमें बहुत सारे हानिकारक केमिकल्स भी मिलाए जाते हैं तेल के नाम पर, जो हमारे शरीर में जाकर कई तरह के रोग पैदा करते हैं। और पिछले सात आठ साल से गैट करार के अंतर्गत किसी भी रिफाइंड तेल में पाम ऑयल मिक्स करने की परमिशन तेल कंपनियों को हमारे भारत सरकार ने ही तो दे रखी है। तो पैकेजिंग में मिलने वाले जितने भी तेल है उसमें पाम ऑयल मिक्स होता है, ये बात आप समझ लीजिए। और ऐसा इसलिए है दोस्तों क्योंकि ये पाम ऑयल बाज़ार में बहुत ही सस्ते दरों में उपलब्ध है, इसलिए इसकी मिलावट करके लाखों करोड़ों रुपयों का फ़ायदा इन तेल कारोबारियों को मिलता है। पर दोस्तों, पाम ऑयल सारे तेलों में सबसे ज़्यादा खतरनाक और हानिकारक है हमारे बॉडी के लिए, क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा मात्रा में ट्रांस फैट होते हैं और ट्रांस फैट हमारे बॉडी में कभी भी डिजॉल्व नहीं हो पाते हैं किसी भी टेम्परेचर पर। और यही ट्रांस फैट आगे जाकर bad cholesterol को बढ़ाते हैं, जिसकी वजह से मोटापा, heart blockage, heart attack और कैंसर जैसी बीमारियां होती हैं। दोस्तों, हमारे खाने द्वारा हमें सबसे ज़्यादा प्रोटीन दालों से मिलता है। उसके बाद हमारे फूड में जो प्रोटीन का सबसे बड़ा सोर्स है वो होता है तेल। पर रिफाइंड किए हुए तेल में तो ज़ीरो परसेंट प्रोटीन होता है, इसलिए हमें हमारे शरीर को सफिशिएंट अमाउंट में प्रोटीन देने के लिए शुद्ध कच्ची घानी का रिफाइंड तेल ही खाना चाहिए। दोस्तों, अगर अनरिफाइंड तेल की वजह से लोगों को heart attack होते तो हमारे दादा परदादा के ज़माने में किसी को भी heart attack या heart blockage क्यों नहीं होता था? तो वो इसलिए दोस्तों क्योंकि वो भरपूर मात्रा में शुद्ध कच्ची घानी का तेल और देसी गाय का घी खाते थे। तो अब यहाँ पर बात आती है कि हमें कौन सा तेल सेवन करना चाहिए। हमें वही तेल खाना चाहिए जो हमारी तासीर को सूट करे। जो चीज़ें जहाँ पर उगती है दोस्तों वहाँ पर उन्हीं चीज़ों का इस्तेमाल होना चाहिए। जैसे पहाड़ी इलाकों में तिल का तेल, मैदानी इलाकों में सरसों या फिर मूंगफली आदि का तेल, समुद्री इलाकों में नारियल का तेल। दोस्तों, आजकल मार्केट में ऑलिव ऑयल भी बड़ा ही शुद्ध है और सेहतमंद है करके बेचा जाता है। सौ एम एल सौ रुपये में मिलता है, मतलब एक लीटर तेल करीबन एक हज़ार रुपये में मिलता है। वो तेल शुद्ध इसलिए होता है क्योंकि उसमें कोई केमिकल रिफाइनिंग या फिर केमिकल मिलावट नहीं होती है। उतने ही सेहतमंद हमारे मूंगफली, सरसों और नारियल के तेल भी होते हैं दोस्तों, अगर हम उन्हें अनरिफाइंड यानी कि कच्ची घानी से निकालकर डायरेक्टली सेवन करते हैं तो। और क्योंकि वो बाज़ार में ऑलिव ऑयल के मुकाबले काफ़ी कम कीमतों में भी अवेलेबल है, दो सौ ढाई सौ रुपये लीटर में आपको सारे तेल अनरिफाइंड कच्ची घानी से निकाल कर मिल जाएंगे। और क्योंकि ये अनरिफाइंड होता है इस वजह से इनमें चिपचिपापन ज़्यादा होता है, तो रिफाइंड तेल के मुकाबले क्वांटिटी में कम यूज़ होते हैं। मतलब अगर आपको रिफाइंड तेल महीने में पाँच लीटर लगे तो पॉसिबिलिटी है कि कच्ची घानी का तेल आपको दो से तीन लीटर ही इस्तेमाल हो।
तो देखा दोस्तों, किस तरह रोज़ खाया जाने वाला रिफाइंड ऑयल एक तेल नहीं बल्कि जहर की तरह काम कर रहा है। तो आप भी हेल्दी और निरोगी शरीर चाहते हैं तो कच्चे घाने के तेल का ही इस्तेमाल करें। आज का मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा ये हमें ज़रूर बताइए। आपके कुछ डाउट्स होंगे तो कमेंट कीजिए, ये वीडियो शेयर कीजिए सबके साथ, क्योंकि सभी को इसकी बहुत ज़रूरत है। और लास्ट में सब्सक्राइब करें हमारे वैदिक पंचगव्य यूट्यूब चैनल को। धन्यवाद।